नमस्कार, मेरा नाम आशुतोष है और आप ivtv देख रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ लोजपा रामविलास के प्रदेश अध्यक्ष Raju Tiwari जी हैं। इनसे बिहार में इन दिनों जो चर्चा चल रही है उस पर भी सवाल लेंगे। सीट शेयरिंग में कितनी सीटें इनके हिस्से आ रही है, कहां तक बात पहुंची है, उसके बारे में बात करेंगे। नीतीश कुमार की एनडीए में वापसी होती है तब ये लोग क्या करेंगे उस पर भी बात करेंगे। और एक जो खबर आ रही है कि चाचा और भतीजे के बीच में इतनी इतनी सीटों का बंटवारा होने वाला है, उस पर क्या रिएक्शन है वो भी जानेंगे। सबसे पहले जो चर्चा चल रही है बहुत तेज़ी से कि एनडीए में नीतीश कुमार की वापसी हो सकती है और नीतीश कुमार से आप लोगों की राजनीतिक अदावत है, क्या रहेगा स्टैंड लोजपा रामविलास का? कुछ क्लियर है या आने वाले दिनों में क्लियर कीजिएगा, या फिर आप लोग एनडीए में कंफर्टेबल फील नहीं कीजिएगा उनके आने के बाद? क्या चल रहा है?
देखिए, कल क्या होगा इस पे हम लोग नहीं जाना चाहते हैं।
जी।
ये तो क्या बहुत दिन से लग रहा है, इसलिए लग रहा है क्या कि नीतीश जी का चरित्र ही कुछ ऐसा है, इसलिए लग रहा है।
जी।
तो कल क्या होगा, एनडीए में आएंगे, कहाँ आएंगे, हम भी आप लोगों के मीडिया के माध्यम से आ, हमेशा सुनते आ रहे हैं। हम लोग कल पे नहीं जाते हैं। आज वर्तमान में हम लोग अपने संगठन पे ध्यान दे रहे हैं, हम अपने नेता के विजन पे ध्यान दे रहे हैं और आ, हम लोग अभी बड़ा बड़ा कार्यक्रम करने पे ध्यान दे रहे हैं और चुनाव की हम लोग लगभग तैयारी कर रहे हैं। तो कल क्या होगा, आएंगे तो देखा जाएगा, आएंगे तो हमारे शीर्ष नेतृत्व बैठेगा, हमारे नेता बैठेंगे, उस समय की बात उस समय। अब कल आएगा, आज ही हम क्या करेंगे भाई, कल आने तो दीजिए।
इस, इसलिए बोल रहे हैं चूँकि आप एनडीए के पार्ट हैं और एनडीए में आपके इतर जितने भी दल हैं या पार्टियां हैं, चाहे मांझी जी हो गए, उपेंद्र कुशवाहा हो गए या पशुपति पारस हो गए, ये तमाम लोग welcome करने के लिए तैयार है। ये लोग बोल रहे हैं कि वो आते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आप ही लोग खुल के बोल नहीं पा रहे हैं।
नहीं नहीं, देखिए देखिए एक नेता पशुपति पारस जी हैं एनडीए में जो उनका welcome कर रहे हैं। क्यों? कि वो आज भी नीतीश कुमार में ही उनकी आस्था है। वो भारतीय जनता पार्टी, देखिए उनके पास उनके पास जनाधार है नहीं, आज भी उनके पास नीतीश कुमार ही एक शस्त्र है।
जी।
नीतीश कुमार के ही कहने पे मेरी पार्टी तोड़ी गई थी, हमारे नेता का अपमान किया गया था, यही तो मेरे नेता बोलते थे आदरणीय chirag paswan जी।
तो, तो कहीं ऐसा नहीं लग रहा है कि पशुपति पारस ही ज़्यादा जोर दे रहे हैं या बीजेपी और नीतीश कुमार के बीच की कड़ी बने हुए हैं लाने के लिए, ताकि आप लोग शायद कुछ बड़ा सोचने पर बाहर से निकलने के बारे में भी सोच लें?
अरे नहीं नहीं, देखिए ये सब नहीं, अब जोड़ दे रहे होंगे तो अच्छी बात है, अब जोड़ दे रहे हैं, कौन जोड़ नहीं दे रहा है इसमें हम नहीं जाना चाहते हैं, हमारे सामने तो कुछ हो नहीं रही है। वर्तमान की स्थिति है कि एनडीए एक है और हम लोग पूरी तैयारी कर रहे हैं और सभी सीटों पर हम लोग अपने लोकसभा उम्मीदवार में जीता जिताने का काम कर रहे हैं, इस पे हम लोग लगे हुए हैं।
अच्छा, एक दो तीन दिन पहले आप लोग की पटना में भी मुलाकात हुई थी, उपेंद्र कुशवाहा, जीतन राम मांझी और chirag paswan जी के बीच में बातचीत हुई।
उसके बाद फिर दिल्ली में भी मुलाकात हुई, डिनर टेबल पे बात हुई। अचानक बैक टू बैक दो दिन मुलाकात और अंदर खाने बातचीत, क्या हुआ कुछ बताइएगा कि अंदर में क्या बातचीत हुई है?
नहीं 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 नहीं, दो दिन नहीं, सेम डे मुलाकात हुई थी, सुबह यहाँ हुई थी, रात में हुई थी।
अच्छा, सेम, हाँ, सेम रात में हुआ, जी।
अरे भाई मान लीजिए बहुत दिन बाद हम ही आप मिलेंगे, मान लीजिए एक पार्टी का आयोजन था चूड़ा दही का, तो हो सकता है अचानक बैठे बैठे बात हुई हो कि और बोल रहे हैं हम दिल्ली आ रहे हैं, तो हमारे नेता बोले चलिए आज बैठते हैं खाने पर।
हम्म,
तो ये तो एक ये तो एक आम प्रक्रिया है ना मान लीजिए। और एनडीए के घटक दल के नेता हैं तो एक जगह बैठना, एक जगह खाना, एक जगह उठना है तो, तो अच्छी बात है ना।
वो तो ठीक है, वो तो अच्छी बात है, वो तो होना ही चाहिए। पहले नहीं हो रहा था, अब हो रहा है, अच्छी बात है। लेकिन बात क्या हुई? कुछ सीटों वोटों को लेकर बातचीत हुई, नीतीश कुमार के आने को लेकर बातचीत हुई, क्या हुआ? और कुछ
नहीं नहीं, देखिए सीटों को लेकर जब बातचीत होती है तो एनडीए घटक दल के सभी नेता उपस्थित रहते हैं, वहाँ बात होती है, अकेले में नहीं बात होती है, दोनों से बात नहीं होती जहाँ तक मैं जानता हूँ। और निश्चित रूप से अब राष्ट्रीय अध्यक्ष हमारे थे, वहाँ मैं उपस्थित नहीं था, क्या बातें हुई नहीं बातें हुई ये तो मैं बता नहीं सकता हूँ, लेकिन निश्चित रूप से एक पार्टी मान लीजिए एनडीए के घटक दल के नेता हैं तो बैठे होंगे तो स्वाभाविक रूप से कुछ राजनीतिक चर्चाएं हुई होंगी, कुछ पारिवारिक चर्चाएं हुई होंगी।
खैर चलिए, हम ज़्यादा उस पर नहीं जाएंगे, आप शायद नहीं बताना चाह रहे हैं या जो भी हो। एक खबर आ रही है कि बीजेपी ने अपनी तरफ से आप लोगों ने अपना एक्सपेक्टेशंस बताया है, अपनी डिमांड रखी है, मांग रखी है, अपनी बातें रखी है कि मुझे इतनी इतनी सीटें चाहिए। आप हो चाहे पशुपति पारस हो, चाहे मांझी जी हो या फिर उपेंद्र कुशवाहा हो, लेकिन बीजेपी ने भी उस मांग पर अपने तरफ से जितना दे सकती है उतना ऑफर दिया है। उसमें से जो जानकारी आ रही है उसके मुताबिक आप लोगों को भी तीन सीटों का ही ऑफर हो रहा है, लेकिन बड़ी बात यह है कि उन तीन सीटों में हाजीपुर भी है।
नहीं नहीं, बड़ी बात है हाजीपुर है, वो बात नहीं है। आप आधिकारिक रूप से कहाँ तीन सीट का ऑफर है?
नहीं, खबर आ रही है उसी पर हम जानना चाह रहे हैं क्या जी।
आप अधिक नहीं नहीं देखिए आप सूत्रों के हवाले से आप लोग बात करेंगे, हम आधिकारिक रूप से बात कर रहे हैं कि हमारी पुरानी हमारे पुराना संबंध रहा है और हम लोग छः प्लस वन पे लड़े हुए हैं और हमारी बात हुई है। बार बार देखिए ये सब बात बोलना नहीं है, जल्दी क्लियर हो जाएगा, आप लोग घबराइए मत और इस सूत्रों पर विराम लग जाएगा। निश्चित रूप से आप एकदम आश्वस्त रहिए कि हमारे नेता की बात हो रही है बड़े नेताओं से और सूत्रों पर विराम लग जाएगा।
तो हा, सूत्रों के हवाले से एक तो अच्छी बात है ना कि हाजीपुर को लेकर आप लोग जो डिमांड कर रहे हैं वो मिल जा रही है कम से कम।
अरे भाई हम तो पहले से कहते आ रहे हैं, जब हम एनडीए से अलग हुए पुनः एनडीए में गए, तो मैं तो आज भी बोल रहा हूँ कि भारत भाजपा के बड़े नेताओं से बात हो गई है और वही हो रहा है धीरे धीरे, तो आप लोगों को लग बड़ी खबर लग रही है। हमारे नेता तो उसी समय, हम तो उसी दिन बोले थे कि लोक जनशक्ति पार्टी, लोक जनशक्ति रामविलास का वहाँ उम्मीदवार होगा, मैंने बोला था। आज आपको मान लीजिए आपको सूत्रों के हिसाब से सही लग रहा है, मैं जो जो बोला हूँ सब सही होगा।
अच्छा, हाजीपुर में आप लोग इतनी बड़ी सभा की है, बहुत भीड़ जुटी हुई थी।
सब कुछ क्लियर हो गया कि लोजपा रामविलास तो पहले से ही आप लोग कहते रहे कि वहाँ से उम्मीदवार लोजपा रामविलास का होगा, लेकिन कौन होगा ये अभी तक तय नहीं हुआ है। क्या चिराग पासवान?
होगा एकदम, नहीं नहीं, एकदम chirag paswan जी होंगे, एकदम होंगे, एकदम होंगे।
chirag paswan जी होंगे Hajipur से। और उनकी माँ के बारे में जो कहा जा रहा था, वो नहीं तैयार हो रही क्या?
देखिए माँ अभी तो राष्ट्रीय अध्यक्ष जी बताएंगे, जो बातें हमारे हमसे नहीं हमको जानकारी है उस बारे में बयान देना कतई उचित नहीं।
नहीं, ठीक है। तो Hajipur से chirag paswan आपने पहली बार ऐलान कर दिया, एक तरीके से हम कहेंगे खुलासा हो गया।
नहीं नहीं देखिए, नहीं नहीं सुन लीजिए, सुन लीजिए, मैं ऐलान करने वाला होता नहीं हूँ।
लेकिन, लेकिन जमुई से, जमुई से फिर कौन?
हम एक कार्य, एक कार्यकर्ता की हैसियत से, एक एक कार्यकर्ता की इच्छा है कि हमारे नेता chirag paswan जी वहाँ से लड़ें।
हाँ, लेकिन जो जानकारी है, हम्म,
ऐलान हम नहीं करने वाले होते हैं, टिकट हमारा कोई उसमें रोल नहीं है, इसमें पार्लियामेंट्री बोर्ड बैठती है। अभी कल ही है, मान लीजिए एक बड़ा कार्यक्रम हम लोग करने जा रहे हैं, मिलन समारोह, आ, उसमें वहाँ पर हाजी मोतीपुर में करेंगे, उसमें हमारी शामिल हो रही हैं अमर पांडे जी की पत्नी। तो हम लोग कार्यक्रम रोज करते हैं, हम लोग अपने संगठन का दायरा बढ़ाने का निरंतरता में प्रयास करते हैं और उसी में हम लोग अपना काम करें। विनीता विजय जी की कल ज्वाइनिंग है, कल मोतीपुर में आप लोग का आमंत्रण भी करता है, चलिए उसमें हमको भी लगता है हजारों लाखों के लोग रहेंगे।
नहीं, आपने विनीता विजय के बारे में चर्चा कर दी, तो एक चर्चा और भी है कि वो शामिल होने वाली हैं और वैशाली लोकसभा सीट से चुनाव लड़ना चाहती हैं, ऐसा।
देखिए, हर व्यक्ति राजनीति करने वाला चुनाव लड़ना चाहता है, समझ रहे हैं, लेकिन चुनाव टिकट किसी को कंफर्म तब तक नहीं है जब तक हमारी पार्लियामेंट्री बोर्ड नहीं बैठेगी। हमारे नेता ये टिकट देने का काम एक पार्टी का वो होता है। अगर कोई कहता है कि हमारा टिकट फाइनल, तो ये गलत फहमी है। कोई भी हो पार्टी का एक, एक भी व्यक्ति कोई भी हो, ये उसको कहीं से मतलब ऐसी बातें हम तो नहीं लग रहा कहीं बेचारी बोली हैं। हम वो तो बोले पार्टी में हम शामिल हो रहे हैं और पार्टी में हम काम करेंगे। पार्टी में टिकट देना राष्ट्रीय अध्यक्ष का निर्णय होगा, पार्टी में हमारे नेता निर्णय करेंगे, हमारी पार्लियामेंट्री बोर्ड राष्ट्रीय पार्लियामेंट्री बोर्ड बैठेगी वो निर्णय करेगी।
नहीं, ठीक है। <clears throat> तो जमुई से कुछ प्रत्याशी फाइनल हुआ है चूंकि chirag paswan, और वहाँ आप लोग लड़वाना चाहते हैं या लड़ना चाहते हैं Hajipur से? तो
एकदम लड़वाना चाहते हैं, क्यों नहीं लड़वाना चाहेंगे। जमुई का, जमुई की बात जान लीजिए, जमुई जितना Hajipur है उसी जैसे हमारे बड़े साहब रामविलास पासवान जी का Hajipur से रिश्ता है, chirag paswan जी का Hajipur से रिश्ता है, उसी तरह चिराग जी का जमुई से रिश्ता है।
नहीं तो कहीं ऐसा तो नहीं आप लोग सोच रहे हैं कि जैसा कि लास्ट टाइम उपेंद्र कुशवाहा ने किया था कि काराकाट और उजियारपुर से, तो जमुई और Hajipur दोनों जैसे chirag paswan.
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। हम लोग देखिए, अब हम इस पे कुछ नहीं कर, दो लोग दो जगह वही लड़ते हैं जिनको जीतने की संभावना <laughs> मतलब कम होती है। हमारे यहाँ दो नहीं, एक जगह नेता मेरे लड़ेंगे और जहाँ जहाँ पार्लियामेंट्री बोर्ड जिसको जिसको टिकट देगी वो चुनाव लड़ेगा।
अच्छा, कुछ बातचीत हुई है इधर बीजेपी से या शीर्ष नेतृत्व से और आपके नेता की, कब तक सीट शेयरिंग का जो मसला है वो सुलझ जाएगा?
जल्द हो जाएगा। अब तो मान लीजिए फरवरी में हमको लगता है लास्ट फरवरी जाते जाते आचार संहिता लग जाएगा, तो निश्चित रूप से बहुत आगे तक बात हो चुकी है। हम जल्द ही आप लोगों के सामने जल्द ही इसका डिसीजन आ जाएगा, कौन कहाँ जाएगा। बड़ा सौहार्दपूर्ण वातावरण में सीटों का आ, हो जाएगा बंटवारा। इसमें कहीं से कतई एनडीए में कोई प्रकार का विभेद नहीं है।
अच्छा, एक लास्ट सवाल कि आप लोग को भी निमंत्रण मिला है chirag paswan जी को 22 जनवरी को अयोध्या जाने का, जा रहे हैं वो?
हाँ हाँ, एकदम चिराग जी 22 जनवरी को निमंत्रण मिला है और बजाते chirag paswan जी अयोध्या जाएंगे। रामलला की जो मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा है उसमें शामिल होंगे।
चलिए, तो ये Raju Tiwari थे जो इनसे कई मुद्दों पर हमने जानने की कोशिश की, टटोलने की कोशिश की कि आखिर क्या क्या चल रहा है, कब तक सीट बंटवारा होगा, Hajipur में कौन लड़ेगा, जमुई में क्या, Hajipur और चिराग जमुई से दोनों जगह से chirag paswan लड़ेंगे। इन्होंने जवाब दिया। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।